Hello student, welcome to Study of Commerce. जैसा कि मैम ने आपको इससे पहले वाले वीडियो में बताया था, चैप्टर 4 हम डिस्कस कर रहे थे, यानी कि presentation of data, ठीक है। तो उसमें हम जो है NCERT क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे थे, जिसका पार्ट 1 मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, जिसमें हम लोगों ने क्वेश्चन 1 से लेकर के क्वेश्चन 7 तक सॉल्व किया है, ठीक है। आज हम आगे के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे पार्ट 2 में, यानी कि क्वेश्चन 8, 9, ये सारे क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अगर आप कॉमर्स के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, ठीक है, या फिर आप क्लास 11th या 12th में हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, मैं आपकी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करने की कोशिश करूंगी, ठीक है। और अगर आप मुझे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और हेल्प के लिए आप कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। मुझे जित-, जब भी टाइम मिलेगा मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे, अ, पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 8, वो है histogram and column diagram are the same method of presentation of data, ठीक है। तो कह रहा है ये कि जो हिस्टोग्राम और कॉलम डायग्राम होता है, दोनों का जो मेथड होता है डेटा को प्रेजेंट करने का, वो सेम होता है। कॉलम डायग्राम हम किसको बोलते हैं? हम बार डायग्राम को ही कॉलम डायग्राम भी बोलते हैं। तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि हमारा जो हिस्टोग्राम होता है और जो बार डायग्राम होता है, दोनों सेम तरह से, अ, अपना डेटा को प्रेजेंट करता है। तो ये क्वेश्चन हमारा गलत बोल रहा है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, तो ये हमारा फॉल्स यहाँ पे हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारा बार डायग्राम और हिस्टोग्राम दोनों में डिफरेंस होता है, जैसा कि आपको दिख भी रहा है। तो हमारा जो बार डायग्राम होता है, इसमें हम ये वन डायमेंशनल होता है और हिस्टोग्राम हमारा टू डायमेंशनल होता है, ठीक है। क्योंकि बार डायग्राम में केवल हम लेंथ या फिर हाइट के बेस पे ही अपने डेटा को वो करते हैं, लेकिन जबकि हिस्टोग्राम में हम जो है दो डायमेंशनल होता है, इसमें हम हाइट और जो है वेट दोनों को लेकर के चलते हैं, ठीक है। और जो हमारे बार डायग्राम होते हैं उनके बीच का जो डिस्टेंस होता है वो इक्वल डिस्टेंस होता है, ठीक है। इनके अंदर का भी डिस्टेंस बराबर होता है और इधर का भी डिस्टेंस बराबर होता है, जबकि जो हिस्टोग्राम होते हैं वो सटे हुए होते हैं, उनके डिस्टेंस कोई मैटर नहीं करते, कभी-कभी ज्यादा भी हो जाता है, ठीक है। ये आपका तीसरा डिफरेंस है। और तो जो हमारा बार डायग्राम होता है ये डिस्क्रीट सीरीज पे ही हम इसको प्रेजेंट कर सकते हैं, कॉन्टिन्यूअस सीरीज पे हम बार डायग्राम को नहीं प्रेजेंट कर सकते, ठीक है। जबकि जो हमारा हिस्टोग्राम होता है ये हम कॉन्टिन्यूअस सीरीज पे, अ, करते हैं इसको, इसको हम डिस्क्रीट पे नहीं कर सकते। अगर डिस्क्रीट वैल्यू होती है तो उसको हम कॉन्टिन्यूअस में कन्वर्ट करते हैं, तब जाकर के अपनी डेटा को प्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये स्टेटमेंट फॉल्स है। देखिए हमने आंसर भी लिख लिया है, आंसर है हमारा false. Histogram is a two dimensional diagram, तो हिस्टोग्राम हमारा दो डायमेंशनल होता है, prepared for the continuous series, और इसको हम कॉन्टिन्यूअस सीरीज के लिए प्रिपेयर करते हैं। जबकि जो कॉलम डायग्राम होता है या बार डायग्राम होता है वो वन डायमेंशनल होता है, केवल हाइट के बेस पे होता है, और प्रिपेयर फॉर डिस्क्रीट सीरीज, और इसको हम केवल डिस्क्रीट सीरीज के ही लिए प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है mode of a frequency distribution can be known graphically with the help of a histogram.
ठीक है, तो ये कह रहा है कि हिस्टोग्राम की मदद से हम अपने मोड को इजिली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, यहाँ पे ट्रू हो जाएगा। अगर हम देखना चाहें कि हम कैसे फाइंड आउट करते हैं तो उसके लिए हमारा जो डायग्राम बनता, बनता है वो आपका बिल्कुल ऐसे ही बनता है हिस्टोग्राम का। सपोज दैट ये आपका एक हिस्टोग्राम है, ठीक है। अब इसमें जो सबसे बड़ा वाला बॉक्स जिसका होगा, यानी कि सबसे इंक्रीज मोड का मतलब क्या होता है, जो बार बार रिपीट करे या क्वांटिटी में सबसे ज्यादा हो, ठीक है, या जो इंक्रीजिंग हो उसी को हम मोड बोलते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा वाला होगा उसी को हम क्या बोलेंगे, मोड। तो हिस्टोग्राम की मदद से हम मोड को इजिली फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए ये स्टेटमेंट आपका ट्रू रहेगा। तो आंसर में हम लिखेंगे true. Graphically mode can be determined by presenting the data in the form of histogram. The highest histogram indicates modal class. तो जो सबसे हाईएस्ट होगा हमारा वही हमारा क्या कहलाएगा, मोड कहलाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है median of a frequency distribution can not be known from the ogives. अब यहाँ पे लिखा है कि कैन नॉट, जबकि हमने पहले ही पता पढ़ा था कि मीडियन जो है हम ओगिप्स की मदद से फाइंड आउट कर सकते हैं, और यहाँ पर लिखा है कि हम फाइंड आउट नहीं कर सकते, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत लिखा है। अगर यहाँ पे कैन नॉट नहीं होता तो ये ट्रू हो जाता, लेकिन कैन नॉट है इसलिए ये स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हम जो है ओगिप्स की मदद से मीडियन को फाइंड आउट कर लेते हैं। कैसे, हमारा ओगिप्स सपोज दैट ये बनता है, तो ये हमारा इंटरसेक्शन का जो पॉइंट होता है, ठीक है, ये हमारा लेस देन हो गया, ये हमारा मोर देन हो गया, और इन दोनों के बीच की जो इंटरसेक्शन पॉइंट होता है यही क्या कहलाता है आपका, मीडियन कहलाता है, ठीक है। तो यही इंटरसेक्शन पॉइंट ही हमारा क्या होता है, मीडियन होता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। तो हम आंसर लिखेंगे false. Graphically median can be determined by the intersection point of the less than ogive and more than ogive, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारा कह रहा है what kind of diagrams are more effective in representing the following, ठीक है। तो इन ये जो तीन कंडीशंस दी हैं इसमें कौन सा डायग्राम हम इफेक्टिवली रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो जो पहली कंडीशन है वो हमारी है monthly rainfall in a year, यानी कि एक साल में कितना मंथली रेनफॉल हो रहा है ये हमको दिखाना है, ठीक है। तो इसको हम सबसे बेटर बार डायग्राम से दिखा सकते हैं, जैसा कि आपको डायग्राम बना के मैंने दिखाया ही है कि सपोज दैट इधर हमने एक्स एक्सिस पे मंथ दिखा दिया, जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर, ठीक है, या जनवरी फरवरी से दिखाना चाहे तो दिखाएं। और इधर हमने रेनफॉल दिखा दिया कि वाई एक्सिस पे कि हमारा कितना रेनफॉल हो रहा है, तो सबसे ज्यादा हमारा अगस्त में रेनफॉल हो रहा है, ठीक है। तो ये हम एक बार डायग्राम की मदद से इजिली दिखा सकते हैं कि मंथली रेनफॉल एक साल में हमारा कितना हो रहा है, ठीक है। तो आंसर भी हम लिख देंगे आंसर हमारा हो जाएगा the monthly rainfall in a year can be best represented by a bar diagram as only one variable, क्योंकि इसमें एक वेरिएबल है इसलिए हम इसको आसानी से बार डायग्राम से के थ्रू दिखाते हैं, ठीक है। Monthly rainfall is to be compared visually, तो हम इसको आसानी से यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा composition of the population of Delhi by religion. तो अब हमको जो है दिल्ली की पॉपुलेशन को रिलीजन के बेसिस पे कम, अ, कंपेयर करना है, ठीक है। तो ये भी हम सिंपल बार डायग्राम की मदद से कंपेयर कर सकते हैं। बार डायग्राम हमारा ऐसे ही बनेगा जैसे रेनफॉल का बना था, ठीक है। सपोज दैट ये हमारा बार डायग्राम हो गया, तो एक्स एक्सिस पे हमारे क्या होंगे, पॉपुलेशन, अ, दिल्ली रीजन का करना है बाय रिलीजन, तो एक्स एक्सिस पे हम उनके रिलीजन लिख देंगे जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ठीक है, ये सब लिख देंगे। और यहाँ पे हम पॉपुलेशन लिख देंगे वाई एक्सिस पे, ठीक है। तो जिसकी जितनी पॉपुलेशन होगी उतना बड़ा उसका बार डायग्राम बन जाएगा, ठीक है। तो ये जस्ट लाइक रेनफॉल वाला ही है, उसी की तरह बनेगा। तो comparison of the population of Delhi by religion can be represent by a simple bar diagram. तो हम बार डायग्राम के थ्रू इसको सिंपली रिप्रेजेंट कर सकते हैं। Plotting different religion on the X axis, तो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो हमारे रिलीजन है उसको हम जो है एक्स एक्सिस पे दिखाएँगे और जो नंबर ऑफ पीपल्स हैं उनको हम वाई एक्सिस पे दिखाएँगे, ठीक है। तो one can easily compare the number of population religion wise, तो हम रिलीजन वाइज आसानी से कंपेयर कर सकते हैं बार डायग्राम के थ्रू, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारी जो थर्ड कंडीशन है वो देखते हैं, component of a cost in a factory. तो अब एक फैक्ट्री की हमको, अ, जो कॉस्ट है उसके कंपोनेंट्स दिखाने हैं। तो फैक्ट्री की एक टोटल कॉस्ट होगी, उसके अलग-अलग कंपोनेंट्स होंगे, ठीक है। तो उसके लिए हम बार डायग्राम नहीं बना सकते क्योंकि बार डायग्राम बनाएँगे तो हमको एक ही में हम कितने कंपोनेंट दिखा देंगे, ठीक है। तो उससे हम इजीली कंपेयर नहीं कर पाएँगे, समझ नहीं पाएँगे, ठीक है। तो इसका बेस्ट रिप्रेजेंटेशन का जो तरीका है वो आपका पाई डायग्राम होगा जो कि यहाँ पे बना हुआ है। तो ये पूरा सर्कल क्या है, ये हमारी कम, अ, फैक्ट्री की टोटल कॉस्ट है। अब इसमें से कुछ फिक्स्ड कॉस्ट हो जाएगी, ठीक है, कुछ आपकी वेरिएबल कॉस्ट हो जाएगी, कुछ प्रोडक्शन कॉस्ट हो जाएगी, कुछ मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट हो जाएगी। तो अलग-अलग जितने भी कंपोनेंट्स हैं उनको हम कॉस्ट में दिखा देंगे, ठीक है। चलिए इसका आंसर भी देख लेते हैं। तो आंसर में हम लिखेंगे to represent different components of a cost in a factory a pie chart is more effective. तो हमारा पाई चार्ट ज्यादा इफेक्टिव होगा as compare to bar diagram. The entire circle represents the total cost and various component cost are shown by different portion of the circle. तो हमारा जो पूरा सर्कल होगा वो टोटल कॉस्ट को रिप्रेजेंट करेगा और फिर उसके कुछ पार्ट्स में हम उसके कंपोनेंट दिखा देंगे, जैसे वेरिएबल कॉस्ट हो गया, प्रोडक्शन कॉस्ट हो गया, अलग-अलग हम उसके जितने भी कंपोनेंट्स होंगे वो दिखाएँगे, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है how does the procedure of a drawing a histogram differ when class intervals are unequal in comparison to the equal class intervals in a frequency table. तो इसमें दो कंडीशंस हमें बनानी है, एक अनइक्वल क्लास इंटरवल की और दूसरी इक्वल क्लास इंटरवल की, कि दोनों में हम कैसे फ्रीक्वेंसी टेबल बनाते हैं, ठीक है। तो जो हमारी कंडीशंस होगी when class intervals are unequal, तो इक्वल के केस में तो हमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, वैसे ही हो जाएगा। अनइक्वल के केस में हमें क्या करना होता है, frequencies are first adjusted before constructing the histogram. तो हिस्टोग्राम बनाने से पहले हमारी जो अनइक्वल क्लास इंटरवल्स होती हैं उनको हम एडजस्ट करते हैं, ठीक है। एडजस्टमेंट कैसे होता है, चलिए इसको देखते हैं। Adjustment factor for any class, तो अगर किसी क्लास का एडजस्टमेंट फैक्टर हमको निकालना है तो उस क्लास की वेट से उसको डिवाइड कर देंगे उसकी लोएस्ट क्लास को, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल हमारी ये क्लासेस है जीरो से टेन, ठीक है, टेन से ट्वेंटी, फिर है आपकी थर्टी से फोर्टी। तो अब इसमें जो सबसे लोएस्ट स्टैंडर्ड कॉस्ट होगी वो टेन होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम टेन को डिवाइड करेंगे और सपोज that इन दोनों के बीच के देखना है, ये आपकी ट्वेंटी टू फोर्टी है, ठीक है। तो यहाँ पे ट्वेंटी का डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। तो यही जो टू आ जाएगा यही हमारा क्या हो जाएगा, एडजस्टमेंट फैक्टर हो जाएगा। फिर यहाँ पे टेन का डिफरेंस है तो टू इंटू टेन कर देंगे तो ट्वेंटी जो आएगा वही आपका एडजस्टेड हिस्टोग्राम में यही चीजें हम इसमें दिखाएंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। The Indian Sugar Mills Association reported that sugar production during the first fortnight of December 2001 was about three lakh eighty-seven thousand tons, ठीक है, as against three lakh seventy-eight thousand tons during the same fortnight last year 2000. तो ये लास्ट ईयर 2000 का दिया है और 2001 का डेटा हमारे पास दिया हुआ है। उसके बाद कह रहा है the off take of sugar from factories during the first fortnight of December. तो पहले तो हमें प्रोडक्शन दिया हुआ है ये दोनों, ठीक है। उसके बाद ऑफ टेक दिया है 2001 में हमारा two lakh eighty three thousand tons था for internal consumption and forty one thousand tons for export, ठीक है। और उसके बाद one lakh fifty four thousand tons for internal consumption और nil for export during the same fortnight last session. तो ये हमारे पास 2000 दिसंबर और 2001 दिसंबर का डेटा दिया हुआ है, जिसको हमें क्या करना है, आगे दिया हुआ है कि present the data in a tabular form. तो हमें इसको एक टेबल के फॉर्म में क्रिएट करना है। तो जैसा कि मैंने किया हुआ है, आप देखिए यहाँ पे हेडिंग हम डाल देंगे टेबल की, title save sugar production in tons, sugar की प्रोडक्शन है हमारे पास टन्स में, ठीक है।
Off taken for internal consumption, internal consumption है हमारे पास ऑफ टेकन का, एक्सपोर्ट्स दिए हुए हैं, stocks in sugar mills in India, तो स्टॉक्स भी दिए हुए हैं शुगर माइल्स में इंडिया के, वो भी कब कब के, 2000 ईयर के और 2001 के दिए हुए हैं, ठीक है। तो अब हम हमें जो है तीन कॉलम बनाने होंगे। पहला कॉलम हम बनाएंगे शुगर मिल रिपोर्ट का, दूसरा हम बनाएंगे दिसंबर 2000 फर्स्ट फोर्टनाइट का, फिर दिसंबर 2001 फर्स्ट फोर्टनाइट का। तो ऑफ टेक फ्रॉम फैक्ट्री से कितना हुआ था, इसमें 1,54,000 हुआ था, इसमें 2,83,000 हुआ था। अगर हम एक्सपोर्ट्स की बात करें तो दिसंबर में हमारा नील था, जैसा कि हम लोगों ने क्वेश्चन में ही देखा कि यहाँ पे दिया हुआ है ना कि दिसंबर में हमारे एक्सपोर्ट्स जो है वो नील थे, ठीक है। ये देखिए ये लिखा हुआ है दिसंबर में हमारे एक्सपोर्ट्स जो है वो नील थे, तो यहाँ पे हमने नील कर दिया है। और अगर हम 2001 की बात करें तो यहाँ पे 41,000 थे, ठीक है। स्टॉक नहीं दिया दिया हुआ है तो टोटल प्रोडक्शन जो दी हुई है उसमें से जब हम ये ऑफ टेक को माइनस कर देंगे तो हमारा स्टॉक निकल के आ जाएगा, यानी कि 3,78,000 में से जब हम 1,54,000 माइनस करेंगे तो हमारा ये स्टॉक आ जाएगा 2,24,000। उसी तरीके से 3,87,000 टोटल प्रोडक्शन दिए, इसमें से हम 2,83,000 माइनस कर देंगे तो ये हमारा 63,000 आ जाएगा, और ये भी हम माइनस करेंगे जो हमने एक्सपोर्ट किया है, ठीक है। तो हमारा ये जो डिफरेंस आएगा वो 63,000 का आ जाएगा स्टॉक का, ठीक है। अब सेकेंड कंडीशन देखते हैं। सेकेंड कंडीशन कह रहा है कि suppose you were to present these data in a diagrammatic form. तो अब जो हमने टेबुलर फॉर्म क्रिएट किया है, जो टेबल क्रिएट किया है, उसको हमें एक डायग्राम डायग्राम के फॉर्म में अगर हम क्रिएट करना चाहते हैं तो कौन सा डायग्राम बेस्ट रहेगा और प्रेजेंट द डेटा डायग्रामेटिकली, और फिर हम उसको प्रेजेंट करके दिखाएं उस डायग्राम में, ठीक है। तो वो भी मैंने कर रखा है। तो अगर हम सेकंड की बात करें तो using sub divided bar diagram, तो हम इस डेटा को रिप्रेजेंट करने के लिए सब डिवाइडेड बार डायग्राम बनाएंगे। To present the given data as it shows the division of total sugar production into different parts of take from factories, export and balances, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। यहाँ सबसे पहले तो हमारी हेडिंग्स दी हुई है कि Indian sugar mill association report है, ठीक है, इस वर्ष की। उसके बाद दिया हुआ है कि स्केल हमारा वन सेंटीमीटर का है फिफ्टी थाउजेंड टन शुगर्स का, ठीक है। चलिए इसमें आगे देखते हैं। इसमें ऑफ टेक हमारा डार्क कलर में है, एक्सपोर्ट हमारा लाइट कलर में है और स्टॉक हमारा बिल्कुल ही व्हाइट कलर में है। जैसे कि ये हमारा स्टॉक है, ठीक है, स्टॉक है, यहाँ पे एक्सपोर्ट नहीं था दिसंबर 2000 में, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर स्टॉक एक्सपोर्ट नहीं दिख रहा है। आप लोग को समझ में आ रहा है ना। यहाँ पे स्टॉक जो है वो बिल्कुल ही व्हाइट कलर में है, इसलिए वो यहाँ पे दिख नहीं रहा है। तो ये पूरा स्टॉक है हमारा और ये हमारा ऑफ टेक है दिसंबर 2000 का। और हम दिसंबर 2001 की बात करें तो ये हमारा ऑफ टेक है यहाँ तक। उसके बाद ये हमारा इतना एक्सपोर्ट है और इतना जो बचा है वो हमारा स्टॉक है, ठीक है। तो इस तरीके से हम इस डायग्राम को रिप्रेजेंट करेंगे। चलिए आगे देखते हैं। तो इसमें हम आंसर भी लिख दिए हैं, डायग्रामेटिक Presentation through sub divided bar diagram, ठीक है। तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर 14 अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया होगा तो आप फिर से दोबारा ये वीडियो देख लीजिएगा तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 में हमारा कह रहा है the following table shows the estimated sectoral real growth rates, ठीक है। तो ये हमारी, अ, एस्टिमेटेड सेक्टरल की जो है रियल, अ, ग्रोथ रेट्स दी हुई है, percentage change over the previous year in GDP at factor cost. तो डिफरेंट परसेंटेज दिए हुए हैं, इधर हमारे ईयर्स दिए हुए हैं, ठीक है, इधर हमारे एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर्स दिए हुए हैं, कुछ माइनस में भी है वैल्यूज, इधर इंडस्ट्री है और इधर सर्विसेज है। अब आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है represent the data as a multiple time series graph. तो अब हमें इस डेटा को ट-, टाइम सीरीज ग्राफ में रिप्रेजेंट करना होता है। टाइम सीरीज ग्राफ में हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे ऐसे, ठीक है, डॉटेड लाइन को जब हम ऐड करते हैं तो वही हमारा टाइम सीरीज ग्राफ हो जाता है, ठीक है। तो हमने बना रखा है टाइम सीरीज ग्राफ आपका इस तरीके से बनेगा। तो इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे तो हम हेडिंग डाल देंगे जैसे उसमें डाला था, time series graph showing estimated sectoral growth rate, ठीक है। तो 1 centimetre is equal to 1 year है एक्स एक्सिस पे, ठीक है। यहाँ पे इन दोनों टाइम के बीच में एक ईयर का डिस्टेंस है, ठीक है। और यहाँ पे 1 centimetre is equal to 2% growth rate है, तो यहाँ पे 1 सेंटीमीटर का मतलब कि 2% ग्रोथ रेट बढ़ा है, ठीक है, दो दो परसेंट बढ़ रहा है, और यहाँ पे एक एक साल बढ़ रहा है, ठीक है। चलिए आगे समझते हैं। अब ये जो एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर है वो आपका इसका, अ, इस, ऐसे बना हुआ है, इंडस्ट्री आपकी दूसरी तरह से है और सर्विसेज दूसरी तरीके से है। तो अभी आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, मैं फिर से ड्रॉ कर देती हूँ अलग-अलग कलर से। जैसे कि ये एग्रीकल्चर वाला है, ठीक है, ये जो हमारा है ये एग्रीकल्चर का है। अब हम दूसरा कलर लेते हैं, अब हम बनाते हैं इंडस्ट्री। इंडस्ट्री का क्या है, इंडस्ट्री का ऐसे बनेगा, ठीक है, ये आपका इंडस्ट्री का है, ठीक। अब हम बात करते हैं सर्विसेज की। सर्विसेज के लिए हम दूसरा कलर ले लेते हैं, सपोज that हमने पिंक कलर ले लिया, ठीक है। तो सर्विसेज हमारी इस कलर से हो जाएँगी, ठीक है। तो ये आपके तीनों अलग-अलग, अ, तरह से टाइम सीरीज में हमने एक्सप्लेन किया है, क्योंकि हमारे पास तीन ही चीजें हैं। एक हमारे पास एग्रीकल्चर और लाइट सेक्टर है, इसको टाइम सीरीज में दिखाएँगे, एक इंडस्ट्री और दूसरा सर्विसेज है, और ईयर्स को तो हमने एक्स एक्सिस पे बना ही रखा है, ठीक है। तो ईयर्स को तो हमेशा टा-, जो टाइम सीरीज में हम हमेशा टाइम को एक्स एक्सिस पे ही रखते हैं, इसको आप याद रखिएगा। इसलिए हमने यहाँ पे टाइम को एक्स एक्सिस पे रखा है। उसके बाद यहाँ पे ग्रोथ रेट है, ठीक है, जो कि दो दो परसेंट से बढ़ रहा है, और टाइम हमारा एक एक साल का गैप है। उसके बाद हम एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री और सर्विसेज, तीन चीजें हैं हमारे पास, तो तीन वेरिएबल्स हैं, तो उनके अकॉर्डिंग हमने टाइम सीरीज बना रखा है, ठीक है।
तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है three curves will be drawn, हमने तीन कर्व बनाए हैं। टाइम्स हमने एक्स एक्सिस पे लिया है, ग्रोथ रेट हमने वाई एक्सिस पे लिया है और agriculture, allied sector, industries and services हमने वाई एक्सिस के थ्रू दिखाया है, ठीक है। तो आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। तो आज आपका ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो गया, presentation of data, जो कि हमारा क्लास 11 की Economics, Statistics of Economics जो बुक है उसका चैप्टर है, चैप्टर 4, जो कि आज आपका कंप्लीट हो गया। अब हम नेक्स्ट <coughs> एक्सक्यूज मी, अब हम नेक्स्ट वीडियो में आपका चैप्टर 5 डिस्कस करेंगे, ठीक है। वीडियो अगर पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आगे के और वीडियोस देखने के लिए, ठीक है। और अगर आप मुझे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम या फिर फेसबुक पे फॉलो करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और जो भी प्रॉब्लम्स हो आपकी आप पूछ सकते हैं। और इन क्वेश्चंस में अगर आपको कोई भी डाउट लगेगा तो आप मुझे कमेंट करके बेझिझक पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप कमेंट करेंगे तो मुझे भी लगेगा कि आप इंटरेस्ट ले रहे हैं पढ़ने में, नहीं तो मेरा इतनी मेहनत करने का, कोई भी वीडियो बनाने का कोई मतलब नहीं रह जाता ना जब स्टूडेंट इंटरेस्ट ना ले, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।